सत्यम शिवम सुंदरम की अपूर्व समन्विति परम पूज्य आचार्य महाश्रमण, जिनके अमृत प्रवचन श्रवण मात्र से जीवन को एक नई दिशा मिलती है, वस्त्रनगरी भीलवाड़ा में पावन प्रवास करा रहे हैं। गुरुवर के दर्शन हेतु प्रातः से सायंकाल तक श्रद्धालुओं का आवागमन निरंतर जारी है। निर्धारित व्यवस्था अनुसार कोविड के मद्देनजर समुचित सुरक्षा उपायों के साथ श्रावक समाज सेवा, धर्म साधना का लाभ ले रहे हैं। तेरापंथ नगर भीलवाड़ा के महाश्रमण सभागार में मंगल उद्बोधन में आचार्य श्री ने कहा कि जैन दर्शन के मुख्यतः तीन आयाम हैं, आत्मवाद, कर्मवाद और लोकवाद। ये तीनों आपस में परस्पर संबंधित हैं। जैन दर्शन में आत्मा के शाश्वत अस्तित्व को स्वीकारा गया है। आत्मा अनंत ऐश्वर्य संपन्न है, आत्मा में परम शक्ति है। गुरुदेव ने आगे कहा कि कर्मवाद के अनुसार पुण्य पाप अपने अपने होते हैं, जैसी करनी वैसी भरनी। अपने कर्मों का फल व्यक्ति को स्वयं ही भोगना पड़ता है। निमित्त कोई भी मिल जाए पर कर्म फल व्यक्ति के स्वयं के होते हैं। हमारे जीवन के व्यक्तित्व एवं कृतित्व को कर्मवाद से आंका जा सकता है। आठ कर्मों के द्वारा ही जीवन में अनुकूलता प्रतिकूलता होती रहती है। कार्यक्रम में मुनिषी शांति प्रिय साध्वी सोम यशा ने अपनी भावनाएं व्यक्त की। स्वागत के क्रम में टीपीएफ राष्ट्रीय उपाध्यक्ष पंकज ओस्तवाल, अशोक सिंघवी, नवीन बागरेचा, लक्ष्मीलाल गांधी, गौतम दुगड़, बलवंत रांका, विनोद पीतलिया, अभिषेक कोठारी आदि ने प्रस्तुति दी। प्रतिवर्ष आषाढ़ शुक्ला त्रयोदशी को संपूर्ण देश में तेरापंथ के आद्य प्रवर्तक आचार्य भिक्षु का जन्मोत्सव एवं बौद्धि दिवस हर्षोल्लास से मनाया जाता है। विक्रम संवत एक हजार सात सौ तिरासी में जोधपुर संभाग के कंटालिया ग्राम में आचार्य भिक्षु का जन्म हुआ। अध्यात्म जगत में क्रांति कर उन्होंने धर्म की नई अलग जगाई। आचार्य भिक्षु द्वारा प्रतिपादित मर्यादाएं आज भी लाखों लोगों के आत्मिक उन्नति का पथ प्रशस्त कर रही हैं। आषाढ़ शुक्ला चतुर्दशी से परम पूज्य आचार्य महाश्रमण के भीलवाड़ा चातुर्मास का प्रारंभ हो रहा है। वर्षा काल के इन चार महीनों में विधि अनुसार जैन साधु समुदाय विहार आदि नहीं करते हैं। सन 2010 में आचार्य बनने से लेकर अभी तक आचार्य महाश्रमण ने सरदार शहर, केलवा, जसोल, लाडनू, दिल्ली, नेपाल, गुवाहाटी, कलकत्ता, चेन्नई, हैदराबाद आदि में चातुर्मास संपन्न किए हैं। केलवा पश्चात मेवाड़ में आचार्य महाश्रमण के चातुर्मास का यह दूसरा अवसर है।